Hello friends, welcome to geology aspirant YouTube channel. So इससे पहले हमने क्रिस्टलोग्राफी में डिफरेंट डिफरेंट क्रिस्टल के क्लासेस देखे। ओके, हमने डिफरेंट डिफरेंट क्रिस्टल का सिस्टम देखा, हमने देखा था thirty two classes, six crystal system. Okay, हमने इंडिविजुअल क्रिस्टल सिस्टम के अंदर भी सिमेट्री देखा, फॉर्म देखा, हर एक चीज़ हमने रिगार्डिंग क्रिस्टलोग्राफी देखा, क्रिस्टलोग्राफिक लॉ देखा। ठीक है, तो आज जो हम आज का जो हमारा टॉपिक है crystal group. अब आप बोलोगे ये crystal group क्या है भाई, क्योंकि इससे पहले तो हमने सुना है मिनरल का group, अब ये क्रिस्टल का group ये नया क्या चीज़ है। तो इससे पहले जैसे भी आपने सुना होगा मिनरल का group, तो उसका मतलब क्या था, मल्टीपल मिनरल एक जगह पे आ रहे थे, मीन्स एक ही कॉमन group के अंदर आ रहे थे, उसको ही हम क्या बोले थे, मिनरल का group in your mineralogy. Like that यहाँ पर भी मल्टीपल क्रिस्टल क्या आएंगे, एक group में आएंगे। ओके, मल्टीपल क्रिस्टल मिल के क्या बनाएंगे, एक group बनाएंगे, and that group is known as your crystal का group. ओके, सो आज का टॉपिक ही है हमारा क्रिस्टल का group. तो क्रिस्टल का group किसको बोलते हैं? In many instance crystal occur in a group. तो हाँ, बहुत बार ऐसा देखा गया है क्रिस्टल क्या होते हैं, group में ही मिलते हैं। ऐसा ना कि क्रिस्टल, जैसे हम देख रहे थे क्रिस्टलोग्राफी, तो क्रिस्टल अलग अलग भी बनते हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम, ठीक है, क्या देखने को मिलता है कि क्रिस्टल क्या रहते हैं, एक group में रहते हैं। तो that group is known as your crystal का group. तो क्रिस्टल का group का भी कुछ टाइप्स है, लाइक हम बोल रहे थे मिनरल का group, mineral group के अंदर भी सिलिकेट मिनरल है, सिलिकेट मिनरल के अंदर भी और ओलिविन का group, पायरोसिन का group, एम्फीबॉल का group, इस तरह गार्नेट का group. तो कुछ मतलब हम group बना रहे थे, लाइक that यहाँ पर भी हम क्रिस्टल का तो group बना रहे हैं, क्योंकि मतलब मल्टीपल टाइम, मतलब मैक्सिमम टाइम क्या देखा गया कि क्रिस्टल जो बनते हैं वो group में ही बनते हैं, ना कि सिंगल बनते हैं। ओके, तो उसी group को भी हम तीन टाइप में क्लासीफाई कर रहे हैं। ठीक है, क्या क्या, क्रिस्टल का aggregate, okay, parallel growth and twin crystal. तो हाँ, क्रिस्टल का जो group है उसको भी हम क्लासीफाई कर रहे हैं थ्री टाइप में, crystal aggregate, parallel growth and twin crystal. Okay, तो अब इंडिविजुअल क्या group है उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। जैसे हम बोल रहे हैं क्रिस्टल का aggregate, तो ये जो ये तो एक group है क्रिस्टल का, तो ये क्या है इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे। Then you have parallel growth, parallel growth is also a group of crystal, तो इस ये parallel growth क्या है या फिर ये क्या बता रहा है वो देखेंगे। Then you have twin crystal, और twin crystal के ऊपर भी हम देखेंगे, मीन्स twin crystal क्या है, ये भी तो एक group है ना क्रिस्टल का, तो ये क्या बता रहा है, किसके बारे में बता रहा है, ये देखेंगे आफ्टर that. ठीक है, इसके बाद हम twinning के ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे, मीन्स ट्विन जो क्रिस्टल या फिर twin crystal जो एक group है वो group के ऊपर और भी थोड़ा सा हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आफ्टर, मतलब अपकमिंग वीडियो में, आफ्टर that video upcoming जो भी वीडियो आएंगे twinning के ऊपर ही आएंगे। ठीक है, और twinning का टर्म कहीं ना कहीं आपको पता होगा, तो वो twinning कहाँ से आ रहा है, क्योंकि इससे पहले मतलब मैक्सिमम लोगों को क्या पता twinning एक टॉपिक है इन योर क्रिस्टलोग्राफी, बट वो twinning आ कहाँ से रहा है, क्रिस्टल का group से, मीन्स क्रिस्टल को हम group बना रहे हैं, कैटेगराइज कर रहे हैं। ठीक है, एंड क्योंकि क्रिस्टल मैक्सिमम टाइम क्या देखा गया बनता है, मतलब group में ही बनता है, group में भी रहता है, तो दैट्स वाई हम उसको क्या बोला, क्रिस्टल का group. और crystal group को हम फिर क्लासीफाई कर रहे हैं तीन type. After the classification of three type, one of them is twinning. ठीक है, twinning crystal और twin crystal you can say. तो twin crystal को फिर हम twinning एक टॉपिक लेके पढ़ते हैं क्रिस्टलोग्राफी में। तो कुछ इस तरह है इसका हिस्ट्री ऑफ जो हम मतलब पढ़ते हैं twinning, twinning का हिस्ट्री कुछ इस तरह है। ठीक है, क्योंकि सिंपल हम क्या देखते हैं, Twinning हम पढ़ लेते हैं, लेकिन twinning मतलब कहाँ से आ रहा है, किस टाइप में आ रहा है, उसका जो हिस्ट्री है यही है कि crystal का group है उसको फिर क्लासीफाई करते तीन टाइप में, वहाँ पर से एक टॉपिक फिर बनता है twinning. ओके, तो चलिए फिर वन बाय वन जो भी तीन group है उसको ऊपर डिस्कस करते हैं। First one is your crystal aggregate. What do you mean by crystal aggregate? Group of group of associated crystal are known as crystal aggregate. Obviously multiple जब crystal एक मतलब एक जगह पे एसोसिएट होंगे उसी को हम क्या बोल रहे हैं, crystal aggregate बोल रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वो एक group बना रहा है तो हम उसको क्या बोल रहे हैं, crystal aggregate. लेकिन crystal aggregate में भी दो टाइप का है, एक को हम बोलते हैं homogenous, एक को बोलते हैं हम heterogeneous, ठीक है। Crystal जो aggregate है homogeneous crystal aggregate and one is your heterogeneous crystal aggregate. Then what is homogeneous and what is heterogeneous? Term में ही homogenous मीन्स कहीं ना कहीं बात होगा सिमिलरिटी का, and like that you have heterogeneous, यहाँ पर बात होगा डिसिमिलरिटी का, जहाँ पर सिमिलरिटी देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, इनइक्वालिटी देखने को मिलेगा। तो चलिए फिर समझते हैं। If the crystals forming the aggregate are made of one mineral only, the aggregate is said to be homogeneous. Means यहाँ पर बात हो रहा है अगर एक ही mineral का, मतलब ऑब्वियसली आप सभी को पता है कुछ crystal मिल के कुछ crystal aggregate होके क्या बनाते हैं, एक mineral बनाते हैं, लाइक that कुछ mineral मिल के क्या बनाते हैं, एक रॉक आपको देते हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको भी पता होगा, ठीक है। तो इस तरह है। और जो crystal बनते हैं कुछ लाटिस मिल के crystal बन रहे हैं, ओके, मोटिफ, कुछ मोटिफ मिल के crystal बना रहे हैं और वो मोटिफ और वो आपका जो है तो कुछ इस तरह इसका डिस्ट्रीब्यूशन है, ओके। तो हाँ, सबसे जो स्मॉल रहेगा in your mineral rock and crystal, तो crystal सबसे स्मॉल रहेगा। तो ऑब्वियसली जब एक mineral का बात करते हैं तो यहाँ पर मल्टीपल crystal मिलके एक mineral बनाते हैं, तो इसी तरह यहाँ पर बात हो रहा है। In the crystal, if the crystal forming the aggregate are made of one mineral only, the aggregate is said to be homogeneous. अगर crystal का आपको एक aggregate मिल रहा है या फिर एक group मिल group ऑफ crystal मिल रहा है, जिसको हम क्या बोल रहे हैं crystal का aggregate, और वो aggregate में अगर एक ही टाइप का mineral अगर देखने को मिले aggregate में, लाइक आपके पास हंड्रेड नंबर ऑफ minerals है, आउट ऑफ हंड्रेड उसमें अगर आपको हम मतलब नाइन्टी नाइन क्या एक ही टाइप का mineral मिला, आउट ऑफ हंड्रेड crystals ninety nine अगर आपको एक ही टाइप के mineral दिखा रहे हैं, नाइन्टी नाइन crystal जो है एक ही टाइप के mineral को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, in that condition we can say it is your homogeneous crystal aggregate. इसी का रिवर्स तो है heterogeneous, okay. And if different minerals occur in a aggregate, और अगर multiple mineral different different mineral mineral आएंगे एक aggregate में, तो उसी को ही हम क्या बोलते हैं, heterogeneous crystal aggregate, ओके। तो I hope आपका ये क्लियर हो गया होगा crystal aggregate किसको बोलते हैं, उसमें heterogeneous और होमो homogenous कब बोलना है, किसको बोलना है। Then next जो टाइप है crystal का, parallel growth. चलिए फिर parallel growth को थोड़ा सा देखते हैं। तो what do mean by parallel growth? Parallel growth का मीनिंग क्या है, यहाँ पर बात होगा कहीं ना कहीं पारा मतलब parallel रिलेशन का, मीन्स एक दूसरे को कुछ कहीं ना कहीं क्रिस्टल्स parallel रहेंगे और growth भी होंगे। Growth का मीनिंग है डेवलप होना। When two or more crystal are grow, दो या दो से ज़्यादा crystal ग्रो होंगे, क्योंकि हम बात कर रहे हैं ऑब्वियसली group का, तो group में ऑब्वियसली एक तो नहीं रहेगा ना, दो या फिर multi more than two, okay, या फिर मल्टीपल minerals रहेंगे। When two or more crystals are grow in such a way That the crystallographic axis of the one individual are parallel to the parallel to those of the other. तो यहाँ पर बात कुछ ऐसा हो रहा है parallel growth में कि मल्टीपल मिनरल तो growth होंगे, ठीक है, मोर देन वन मिनरल तो growth होंगे, बट उस उनका growth का मैनर कुछ इस तरह रहेगा, जो इंडिविजुअल crystal है उनका जो crystallographic axis रहेगा एक दूसरे को क्या रहेगा, parallel रहेगा। एंड इसी group को हम क्या बोलते हैं, parallel growth का group बोलते हैं। ओके, तो फिर से समझिए, सपोज आपके पास दो crystal है, ठीक है, ये मतलब एक साथ डेवलप हो रहा है या फिर एक group में है जिसको हम बोल रहे हैं parallel growth. तो इसमें फिर सिमिलरिटी क्या है, क्योंकि इसको हम parallel growth बोल रहे हैं या फिर एक group में क्यों लेके आ रहे हैं, क्योंकि ये मतलब एक से ज़्यादा मैंने पहला बात तो एक से ज़्यादा crystal बन रहे हैं, ठीक है, और वो कुछ इस तरह बन रहे हैं या फिर ग्रो कर रहे हैं एक ही जगह पे एट ए सेम प्लेस की दोनों के जो crystallographic axis है, ठीक है, वो दोनों एक मतलब इस अगर इसको मैं नेम देता हूँ ए और बी, ए का जो crystallographic axis है, ए का crystallographic axis must be parallel to the B का crystallographic एक्सिस, बी एक crystal है, एक crystal है, तो in that condition we can say it is a parallel growth और it is a group of crystal. Okay, then lastly we have twin crystal. Okay, twin crystal क्या है, चलिए फिर उसको भी देखते हैं और आज यहीं पर आज का टॉपिक एंड करेंगे। फिर अपकमिंग वीडियो में हम twinning के ऊपर ही डिस्कशन करेंगे डिटेल में। तो twinning कब बोलते हैं, ऑब्वियसली टर्म में ही twinning है, आप सभी को पता है, ठीक है। ट्विन का मतलब क्या है, क्योंकि ह्यूमन बीइंग में भी हम देखते हैं कभी कभी आपको ट्विन बेबी बर्थ करते हुए देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, when a crystal show two separate portion jointed at a common crystallographic plane. तो हाँ, जब दो सेपरेट crystal का बात हो रहा है, ठीक है, दो सेपरेट मतलब एक crystal सेम है लेकिन सेपरेट उसका पोर्शन, ठीक है, crystal एक ही रहेगा। अब ऐसा नहीं कि एक crystal रहेगा ओलिविन का और एक crystal रहेगा आपका पायरोक्सिन का, नहीं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। मतलब crystal जो बनेंगे सेम बनेंगे, ठीक है, सेम मिनरल के, लेकिन जो दो crystal रहेंगे ना वो दोनों crystal एक कॉमन प्लेन को शेयर करेंगे, ठीक है, तो उसी को ही हम बोलते हैं twin crystal. मीन्स दो crystal है आपके पास, सपोज मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर आपके पास एक crystal है, नीचे भी और एक इस तरह crystal है, ठीक है, ये एक डिफरेंट crystal है, ये एक डिफरेंट crystal है, ठीक है, कुछ इस तरह यहाँ पर रहते हैं वो सब, ठीक है। जब हम twinning के ऊपर देखेंगे तो वहाँ डिटेल में हम डिस्कशन करेंगे। तो हाँ, कुछ इस तरह जब मतलब दो सेपरेट crystal एक कॉमन प्लेन को शेयर करते हैं, ठीक है, तो in that condition we can say crystal twin. Okay, when crystal show two separate portion joint at a common crystallographic plane, तो क्या कर रहा है, crystal शो कर रहा है जहाँ पर कि टू सेपरेट पोर्शन से, अलग अलग पोर्शन से एक crystal के, और you can say two crystal के दो अलग अलग पोर्शन है joint at a common crystallographic plane. तो एक कॉमन crystallographic plane पे वो ज्वाइन है आके या फिर कुछ लाटिस शेयर कर रहे हैं, it is called twinned crystal. तो इसी को हम बोलते हैं twin crystal.
मीन्स आप अगर नहीं भी समझ पा रहे हो लाटिस के बारे में तो आपको पता होगा। इससे पहले हमने देखा था लाटिस क्या है, मोटिव क्या है, हर एक चीज़ हमने देखा था, यूनिट सेल क्या है। तो हाँ, जब भी कोई भी एक क्रिस्टल है, मतलब दो क्रिस्टल है, ठीक है, और वो दोनों कॉमन एक लाटिस को शेयर कर रहे हैं, ठीक है, एक लाटिस को शेयर कर रहे हैं या फिर एक प्लेन में ही दो, मतलब दो पोर्शन दोनों का शेयर हो रहा है, in that condition we can say twin. Okay, like हम देखते हैं ना ट्विन बेबीज वगैरह रहते हैं, किस तरह रहते हैं, एक दूसरे के साथ पूरा सेम दिखते हैं, सिमिलरिटी दिखाते हैं, बट वो लोग एक दूसरे के साथ कॉन्टैक्ट में नहीं रहते हैं। कभी कभी इरेगुलरिटी भी देखने को मिलता है, तो कभी कभी बर्थ लेते हैं तो पूरा एक दूसरे के साथ वो सट के भी रहते हैं, बट यहाँ पर वो बात नहीं हो रहा है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ह्यूमन का नहीं, बल्कि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं क्रिस्टल का। तो इन क्रिस्टल भी यहाँ पर क्या होंगे, दो क्रिस्टल क्या रहेंगे, मतलब दो जो पोर्शन रहेगा क्रिस्टल का वो एक दूसरे से लग के रहेगा, या फिर यू कैन से एक दूसरे के से वो स्टिक होके रहेगा। किसके द्वारा, एक कॉमन crystallographic plane के द्वारा, और यू कैन से कुछ वो ला, मतलब लाटिस को शेयर कर रहे हैं, तो इसी को हम बोलते हैं twin crystal. टर्म में ट्विन है तो आपको एक क्लियर आइडिया आ गया होगा कि twin crystal किसको बोलते हैं। तो ये था ऑल अबाउट योर क्रिस्टल का ग्रुप, ठीक है, क्रिस्टल का ग्रुप जो भी हमने देखा यही था। और इसके बाद हम देखेंगे, मतलब हम मेन फोकस करेंगे twin crystal के ऊपर। मीन्स इसके बाद हमारा टॉपिक आएगा ट्विनिंग। ट्विनिंग क्या है, मतलब उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट टर्मिनोलॉजी क्या है, टाइप ऑफ ट्विनिंग क्या है, एंड किस क्रिस्टलोग्राफिक सिस्टम में किस तरह का ट्विनिंग दिखाता है, कौन सा मिनरल ट्विनिंग दिखाता है, हर एक चीज़ हम डिस्कस करेंगे अपकमिंग वीडियोज़ में। तो कुछ भी डाउट हो कमेंट कर दीजिए regarding your crystal group. Thank you for watching.